जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से हाजिर एक बार नई वीडियो के साथ आपके अपने फेवरेट चैनल CS Technical पे। दोस्तों आज का जो वीडियो ये है एज क्राइटेरिया के ऊपर। केंद्रीय विद्यालय स्कूल में क्लास फर्स्ट में जो एडमिशन होते हैं उसके लिए एज क्राइटेरिया दिया गया है केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा। इस टॉपिक के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया था कि आ, कितने साल का बच्चा जो है क्लास वन में एडमिशन के लिए एलिजिबल है और कितने क्लास का बच्चा क्लास वन में एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं है। साथ ही साथ में जो क्लास सेकंड से लेकर के ट्वेल्थ तक के बच्चों का जो एज का क्राइटेरिया वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। ये वीडियो मैं दोबारा बना रहा हूँ, आपको दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ कि ये मैंने ऑलरेडी इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रखा है। मैंने बहुत सारे पेरेंट्स के कमेंट्स कर दिए, लेकिन इतने सारे पेरेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि मुझे मजबूर होकर के दोबारा से ये एज क्राइटेरिया के ऊपर वीडियो बनाना पड़ रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अपने एडमिशन गाइडलाइन में लिखा है उसके अकॉर्डिंग जो बच्चे की उम्र है क्लास वन में ऑनलाइन Registration के लिए मिनिमम सिक्स ईयर्स है और मैक्सिमम एट ईयर्स है। यानी कि अगर आपके बच्चे की उम्र इकतीस मार्च 2023 को अगर छः साल कंप्लीट हो रही है तभी आपका बच्चा जो है क्लास वन में एडमिशन के लिए एलिजिबल है, तभी आप ऑनलाइन Registration कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि जो एडमिशन की गाइडलाइन है उसमें ये भी लिखा गया है कि अगर कोई बच्चा फर्स्ट अप्रैल 2023 को भी अगर जिसके छः साल कंप्लीट हो रहे हैं वो भी बच्चा क्लास वन में एडमिशन के लिए एलिजिबल है। और इसी तरह से थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक आपके बच्चे की अगर एज आठ साल है तभी आपका बच्चा जो है क्लास वन में एडमिशन के लिए एलिजिबल है। यानी मिनिमम सिक्स ईयर्स और मैक्सिमम एट ईयर्स। अगर छः से आठ साल के बीच में अगर आपके बच्चे की उम्र अगर है तभी क्लास वन में एडमिशन के लिए एलिजिबल है। जो केंद्रीय विद्यालय संगठन ने जो एज का क्राइटेरिया सेट किया है उसमें क्लास फर्स्ट और क्लास सेकंड के लिए जो है सेम एज क्राइटेरिया रखा है। यानी क्लास फर्स्ट में भी मिनिमम एज सिक्स ईयर्स चाहिए और मैक्सिमम एज जो है एट ईयर्स चाहिए और क्लास सेकंड के लिए भी सेम है। उसके अलावा जो क्लास थर्ड के लिए क्लास थर्ड के लिए जो मिनिमम एज है वो सेवन ईयर्स है और मैक्सिमम जो है नाइन ईयर्स है। ये जो एज का क्राइटेरिया है ये एकेडमिक ईयर के तहत चेंज होता है। मान लीजिए कि आप अगले साल देखेंगे तो वहाँ पे कुछ और हो जाएगा, पिछले साल कुछ और था, यानी इस साल यानी ये जो अभी एकेडमिक ईयर है इसके लिए 2023 कंसीडर किया जाएगा। यानी इकतीस मार्च 2023 तक आपके बच्चे की उम्र जो है छः साल कंप्लीट होनी चाहिए और इसके साथ साथ फर्स्ट अप्रैल वाले बच्चों को भी एक्सेप्ट किया जाएगा। उसके बाद जो क्लास फोर्थ है उसके लिए जो है मिनिमम जो है एट ईयर्स है और मैक्सिमम टेन ईयर्स है। यानी क्लास फोर्थ में अगर किसी बच्चे को एडमिशन लेना है तो उस बच्चे की जो एज है वो मैक्सिमम मिनिमम एट ईयर्स और मैक्सिमम टेन ईयर्स होनी चाहिए। इसके अलावा क्लास फाइव के लिए जो है मिनिमम नाइन ईयर्स है और मैक्सिमम इलेवन ईयर्स है। और इसके अलावा अगर हम क्लास सिक्स की बात करें तो क्लास सिक्स के लिए मिनिमम जो है टेन ईयर्स है और मैक्सिमम जो है ट्वेल्व ईयर्स है। और इसके अलावा क्लास सेवन्थ के लिए जो है minimum eleven years maximum thirteen years. इसी तरह से क्लास एट्थ के लिए minimum twelve years maximum fourteen years और क्लास नाइन्थ के लिए जो है मिनिमम थर्टीन ईयर्स है और मैक्सिमम जो है फिफ्टीन ईयर्स है। और जो क्लास टेंथ के लिए जो एज का क्राइटेरिया है वो है आपका मिनिमम फोर्टीन ईयर्स और मैक्सिमम जो है सिक्सटीन ईयर्स। तो अगर आपके बच्चे की उम्र जो मैंने अभी एज का क्राइटेरिया बताया अगर इसमें आते हैं तभी आपके बच्चे का केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन हो सकता है। क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास टेंथ तक के लिए केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अपने एडमिशन गाइडलाइन में बता रखा है कि एज का क्राइटेरिया यही होना चाहिए जो मैंने अभी आपको बताया। लेकिन इसके साथ साथ जो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए एज का कोई क्राइटेरिया नहीं रखा गया है, यानी कि उसमें किसी भी एज के बच्चे हो सकते हैं। लेकिन उसके लिए एडमिशन के लिए कुछ और भी उनके लिए गाइडलाइन बनाई गई है, तो वो उसमें फिट होना भी ज़रूरी है बच्चे का, तभी उनका इलेवंथ और ट्वेल्थ में एडमिशन हो सकता है। तो दोस्तों ये कुछ था एज का क्राइटेरिया। इसके साथ साथ मैं आपको एक और बात बता दूं कि एक कोटा के लिए, मतलब डीए कोटा के लिए दो साल का एज का रिलैक्सेशन दिया गया है। यानी जो भी पेरेंट्स अपने बच्चे के एडमिशन के लिए डीए कोटे के थ्रू अप्लाई करते हैं तो उनको एज का, मतलब दो साल का एज का क्राइटेरिया में छूट दिया गया है। यानी जो डीए कोटे के थ्रू बच्चे होंगे उनके लिए मिनिमम ईयर मिनिमम एज जो है सिक्स ईयर्स और मैक्सिमम जो है टेन ईयर्स किया गया है। जैसा कि नॉर्मल बच्चों के लिए मिनिमम सिक्स ईयर्स है और मैक्सिमम एट ईयर्स है, उसी तरह से डीए कोटा वालों के लिए मिनिमम सिक्स ईयर्स है और मैक्सिमम जो है टेन ईयर्स है। यानी कि बच्चे की उम्र छः से दस साल के बीच में तो वो क्लास वन में एडमिशन ले सकता है। As it is class second के लिए भी यही है। आगे की क्लासों के लिए भी दो साल का एज का रिलैक्सेशन है डीए डीए कोटा वालों के लिए। ये सिर्फ डीए कोटा वालों के लिए, बाकी सबके लिए जो मैंने एज का क्राइटेरिया बताया वही रहेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं किए जाएंगे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि जो एज का क्राइटेरिया मैंने आपको बताया सब समझ में आ गया होगा कि कौन से आ, कितने साल का बच्चा किस क्लास के लिए एलिजिबल होगा। तो अभी जो पेरेंट्स अपने बच्चे के registration का वेट कर रहे हैं तो वो अभी वेट करें। देखिए बहुत सारे लोग जो है आ, मेरे पास कमेंट्स आ रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि सर हमें यहाँ से पता चला कि फैब मिड में registration स्टार्ट होंगे, ऐसे होंगे। देखिए कोई भी कह रहा हो तो मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अभी तक ऑफिशियली कोई भी डेट अनाउंस नहीं किया है कि इतने तारीख से registration स्टार्ट होंगे। अगर कोई आपको कहीं से बता भी रहा है तो मैं आपको बता दूं कि वो सिर्फ एक प्रिडिक्शन है, इसके लिए कोई भी अभी तक ऑफिशियल नोटिस जारी नहीं किया गया है kvs के द्वारा। तो जैसे ही कोई नया नोटिस आएगा registration को लेकर के, डेट को लेकर के, मैं तुरंत उसके ऊपर वीडियो बना करके आप लोग से शेयर कर दूंगा, ताकि जो पेरेंट्स अपने बच्चे के एडमिशन के लिए registration का वेट कर रहे हैं उन सबको मेरे चैनल के माध्यम से और मेरी वीडियोज़ के माध्यम से उनको पता चल जाए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें और नई नई वीडियोज़ देखने के लिए केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड। वीडियो के लास्ट में मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि सबसे पहले आपको काम की बात पता चलनी चाहिए, उसके बाद ये सेकंड प्रायोरिटी में आता है चैनल को Subscribe करने वाली बात। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि लाइक करते हैं तो मुझे पता चलता है कि हाँ आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं और जो भी जानकारी दे रहा हूँ आपको समझ में आ रही है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए thank you, bye bye, जय हिंद, जय भारत।